ये वो बेस है जो पार्लर्स में तीस पैंतीस हज़ार का मेकअप करते वक्त लगाई जाती है, प्रोफेशनली यूज़ होती है और इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। इसकी इसकी कवरेज देखें आप इस बेस की, ये बहुत अच्छी बनती है और आपकी जो ब्राइड्स हैं ना वो आपका काम देख के खुश हो जाएंगी, आपके पास और ज़्यादा ज़्यादा ब्राइड्स आएंगी। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Anum Ehsaan और आज मैं आपके साथ प्रोफेशनल bridal base शेयर करने लगी हूं जो कि कस्टमाइज़ बनाई जाती है और बहुत बड़े बड़े सैलून्स में यूज़ होती है। बहुत मज़े के इसके जो है प्रोडक्ट्स हैं और ये वो प्रोडक्ट्स हैं जो आप में से बहुत से लोगों के पास ऑलरेडी अवेलेबल भी होंगी। So let's start the video. आज की वीडियो में मैं कस्टमाइज बेस से रिलेटेड आपके साथ बहुत अहम इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगी, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। और सबसे पहले मैं आपको इसकी बता देती हूँ कि इसमें सबसे पहले हम क्या ऐड करेंगे। तो यहाँ पर जिससे पहले मैं आपको ब्राइडल बेसिस कस्टमाइज़ सिखा चुकी हूँ, मैंने बहुत अफोर्डेबल चीज़ों के साथ सिखाई हैं, बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल, लेकिन आज थोड़ी सी एक्सपेंसिव होंगी, बिल्कुल हाई एंड पे नहीं है लेकिन थोड़ी सी एक्सपेंसिव होंगी जिस तरह से क्रायोलन के प्रोडक्ट्स हैं। और ये तो सभी ब्यूटिशियंस के पास होती है तो, और ये सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाने वाली bridal base है। तो इसके साथ जो कस्टमाइज बेस बनती है ना वो बहुत अच्छी होती है और बहुत बड़े बड़े सैलून्स में यूज़ होती है। आपने क्या करना है, kryolan TV paint stick लेनी है, ठीक है, और मैंने इसका शेड लिया है एफ एस फोर्टी फाइव। मैं यहाँ पर मीडियम कलर के लिए बना रही हूँ, आप लोग फेयर में बनाना चाहो फेयर में बना सकते हो, या फिर आप लोग अगर डार्क टोन में जाना चाहो जिस तरह थर्टी सिक्स और थर्टी एट होती हैं तो आप लोग उसके साथ भी बना सकती हो। तो करना क्या है आपने कि ऊपर से एक पतली सी लेयर इसकी उतार लेनी है इस तरह से स्क्रैच करके, जैसे मैंने की है, ठीक है। एक पतली सी लेयर इस स्टिक की उतार लेनी है और ये जी हमारी एक लेयर कंप्लीट हो चुकी है। मैं आपको करीब से इसकी अमाउंट, मैं आपको सारी जितनी भी चीज़ों की मिकदार है वो करीब से दिखाती रहूँगी ताकि आप लोग को अच्छे से आइडिया हो सके कि हमने कितनी कितनी चीज़ें ऐड करनी है। एक फेस के हिसाब से बता रही हूँ, आपने ज़्यादा बनानी है तो आप लोग जो है ना ज़्यादा भी बना सकते हो। तो ये मैंने पूरी तरीके से ट्रांसफ़र कर ली। ये जो स्पैचुला है ना, ये मिक्सिंग के लिए, बेसिस वगैरह को इकट्ठा करने के लिए और नेल आर्ट में भी यूज़ होता है। पचास सौ का ये आपको सेल से भी मिल जाएगा। मैंने वैसे ये एक ब्रांड से ली है, तो आपको मैं इसकी नेक्स्ट जो कमिंग वीडियोस आएंगी ना उनमें काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाली हूँ। अच्छा जी, तो यहाँ पर टीवी स्टिक हमने यूज़ की एफ एस फोर्टी फाइव। सेकेंड जो इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें जाएगी वो है जी यहाँ पर क्रायोलन का पैनकेक। बहुत अहम चीज़ है ये, और ये भी थोड़ा एक्सपेंसिव ऑप्शन है, काफ़ी एक्सपेंसिव ऑप्शन है। थर्टी फाइव हंड्रेड की आई थिंक इसकी प्राइस हो चुकी है। टीवी स्टिक की भी थर्टी फाइव हंड्रेड की प्राइस हो चुकी है, लेकिन बड़े सैलॉन्स में ये एक मस्त चीज़ होती है बहुत ज़्यादा। इसको जेंट्स के सैलॉन्स में भी यूज़ किया जाता है और लेडीज़ के सैलॉन्स में भी यूज़ किया जाता है। शेड इसका मैं यूज़ कर रही हूँ एफ एस फोर्टी फाइव अगेन, ठीक है, क्योंकि मैं medium Pakistani Indian medium skin tone के हिसाब से बना रही हूँ। तो आपने क्या करना है, इसको स्क्रैच कर लेना है, ठीक है। इसको स्क्रैच करके हाफ़ टी स्पून जितनी मिकदार हमने स्क्रैच करनी है, मैं आपको भी मेजर करके अंदाजे से बताती हूँ। ये सारा आपने इसमें ट्रांसफ़र कर लेना है और ये हाफ़ चम्मच बनेगा।
तो ये आपने अपनी बेस में डाल देना। अब यहाँ पर जो है ना ये वाला जो पैन केक है ये आपकी बेस को बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग बनाता है, गर्मियों में भी बहुत अच्छा रहता है और ये आपकी बेस का टेक्सचर जो बनाएगा ना वो बहुत ज़बरदस्त bridal base का टेक्सचर बनता है इससे। तो ये दो चीज़ें मस्त हैं और बहुत ज़्यादा सैलॉन्स में यूज़ होने वाली प्रोडक्ट्स हैं। अच्छा जी, इसके अलावा हमने इसमें क्या ऐड करना है? थर्ड प्रोडक्ट जो मैं इसमें ऐड करने लगी हूँ वो है प्राइमर। आपने कोई भी अच्छा सा प्राइमर का एक पंप ले लेना है, ठीक है, एक पंप आपने प्राइमर का इसमें डाल लेना है। और प्राइमर आप मेबलिन का भी ले सकते हो, लोरियाल का भी ले सकते हो, कोई भी प्राइमर आपने अच्छा सा ले लेना है। मैंने यहाँ पर मिस रोज़ का यूज़ किया है और ये देखें जी करीब से मिकदार, ठीक है, एक पंप। जो जो चीज़ें भी हमने कस्टमाइज बेस में यूज़ करनी होती हैं, जैसे प्राइमर हो गया, स्टिक पाउडर वगैरह, तो वो हमने इसमें ऐड कर लेना है। इससे क्या होगा कि हमें जो है ना स्टेप वाइज काम नहीं करना पड़ेगा, एक ही बार जल्दी से फटाफट बन जाएगी। और इसका एक और रीज़न भी है इन सब चीज़ों को इकट्ठा डालने का, वो मैं आपको आगे बताती हूँ। कुछ लोग बड़े कंफ्यूज होते हैं कि हम लोग क्यों ये सब मिक्स करके लगाते हैं, हम अलग अलग भी तो लगा सकते हैं ना। तो अब मैं आपको उसका रीज़न आगे बताती हूँ। उससे पहले मैं आपको बताऊँगी कि जब भी bridal base बनाएँ तो कभी भी bridal base को रूखा फीका नहीं रखते होते। bridal base को थोड़ा सा शाइनी ग्लॉसी साइड पे होना चाहिए। अ, ऐसा ग्लॉसी नहीं कि वो आपके मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग ही ना रहने दे, लेकिन उसमें शाइन ज़रूर होनी चाहिए, तभी आपकी बेस bridal base लगती है। अच्छा जी, यहाँ पर जो है ना आपके पास दो किस्म के हाइलाइटर्स होते हैं, एक होता है लिक्विड हाइलाइटर और एक होता है आपका पाउडर या केक हाइलाइटर। अ, मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगी कि आप इसमें लिक्विड हाइलाइटर का इस्तेमाल करें। अ, बेशक जितने भी अच्छी क्वालिटी का लिक्विड हाइलाइटर हो, जैसे मेरे पास यहाँ पर ये ओटो का है, ये बहुत अच्छा लिक्विड हाइलाइटर है, लेकिन मैं इसमें ऐड नहीं करूँगी कस्टमाइज बेस में, क्योंकि इसमें डिफरेंट टेक्सचर की मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। इसमें पाउडर भी है, इसमें क्रीम भी है, इसमें प्राइमर भी है, इसमें अभी और भी कुछ चीज़ें जाएंगी। तो इसके साथ लिक्विड हाइलाइटर का जो कॉम्बिनेशन है वो आपकी बेस को लॉन्ग लास्टिंग नहीं करेगा, बेस आपकी फट जाएगी, ब्लेंड नहीं होगी। तो ये गलती आपने बिल्कुल नहीं करनी। आपने कोई सा भी पाउडर हाइलाइटर या जिसको आप केक हाइलाइटर बोलते हो, ठीक है, आप कलर के हिसाब से डाल रहे हो, आपकी ब्राइट फेयर है तो आप लोग गोल्ड टाइप डाल लो, नहीं है फेयर तो शैम्पेन में। मैंने तीनों कलर थोड़े थोड़े से ऐड कर लिए हैं। अच्छा जी, यहाँ पर मैं आपको मिकदार इसकी बता देती हूँ। आपने इसकी एक चौथाई के हिसाब से मिकदार डालनी है, ठीक है, एक चौथाई चम्मच। अब ये ऐसे डाल देती हूँ मैं। पाउडर मैंने कितना डाला था, आधा चम्मच, आधा चाय का चम्मच, और शाइनर मैं डाल रही हूँ इसमें एक चौथाई चम्मच। बहुत ज़्यादा नहीं डालना, लेकिन इतना होना चाहिए कि आपकी बेस जो है ना वो रूखी फीकी ना लगे, बड़ी प्यारा सा उसमें ग्लो आना स्टार्ट हो जाए। ठीक है जी, ये चला गया हमारा इसमें हाइलाइटर। अच्छा जी, अब मैं इसमें किसी किस्म का loose powder या कॉम्पैक्ट पाउडर ऐड नहीं करूँगी, क्योंकि मैंने इसमें ड्राई पैनकेक यूज़ किया। अगर मैं इसमें एक्वा पैनकेक जो वेट पैनकेक होता है वो यूज़ करती तो मैं पाउडर्स डालती, ठीक है। ये बहुत समझने वाली बातें होती हैं। आप लोग की फिर कस्टमाइज बेसिस अच्छी नहीं बनती, आप लोग कहते हो हमारा वैसा रिजल्ट नहीं आ रहा, तो जो चीज़ बताई जा रही होती है ना उसको अच्छे से समझा करें, ठीक है। यहाँ पर क्योंकि मैंने ड्राई पैनकेक डाला है तो मैं यहाँ पर कोई भी मज़ीद पाउडर ऐड नहीं करूँगी, लेकिन अगर मैं यहाँ पर जिस तरह से मैक का पैनकेक या कोई क्रायोलन का एक्वा डालती तब मैं पाउडर्स भी शामिल करती। तो ये बहुत ज़रूरी पॉइंट था जो मैंने मेंशन करना था आपको। अच्छा जी, अब लास्ट चीज़ जो मैं इसमें ऐड करने लगी हूँ वो है हमने इसमें, अब देखें ये हमारे पास हाइलाइटर भी पाउडर में था, पैनकेक भी पाउडर में था, स्टिक जो है हमारी क्रीम में थी और प्राइमर जो है वो जेल फॉर्म में होता है। तो ये चीज़ें अब मिक्स नहीं हो सकती, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा पाउडर है। तो हमने इनको मिक्स करने के लिए हमें एक लिक्विड foundation की ज़रूरत पड़ेगी और लिक्विड foundation आपने बहुत सोच समझ के डालनी है, ठीक है। अगर आपका क्लाइंट ऑयली फेस वाला है तो आपने मैट लिक्विड foundation डालनी है, लेकिन अगर आपका क्लाइंट जो है वो ड्राई स्किन वाला है तो आपने नॉर्मल वाली लिक्विड foundation डालनी है, ठीक है। आप अच्छी से अच्छी लिक्विड foundation इसमें डाल सकते हो, कोई मसला नहीं। मेबलिन की twenty four hours super stay डाल लो या आप लोग इसमें जो है ना लोरियाल की डाल लो। मैं यहाँ पर मिस रोज़ की use कर रही हूँ, उससे भी बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। अच्छा, आपने इसमें मिकदार कितनी डालनी है देख लें, ठीक है। हाइलाइटर एक चौथाई चम्मच था, वन फोर्थ टी स्पून था, और जो पैनकेक था वो आधा था, और ये जो हमारे पास लिक्विड foundation है ये भी आधा चाय का चम्मच इसमें जाएगी, ठीक है। मिकदार को गौर से देख लें, आधा चाय का चम्मच लिक्विड foundation हमने इसमें ऐड करनी है। ये चली गई इसमें, सही हो गया। और अब क्या करना है, हमने इनकी करनी है बहुत अच्छे से मिक्सिंग। उसके बाद मैं आपको इसको अप्लाई करके भी दिखाती हूँ और इसके फाइनल टचेज़ आपने कैसे करने हैं, बेस को फाइनल कैसे करना है, उसका भी एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो चलें जी, इसको मिक्स कर लेते हैं। मिक्सिंग आप बहुत अच्छे से करेंगे क्योंकि इसमें पैनकेक का पाउडर डला हुआ है, इसके अंदर स्टिक डली हुई है, तो उनको सबको इक्वली मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको इसका टेक्सचर भी अभी चेक करवा देती हूँ कि ये फ़ाइनल इसका टेक्सचर कैसा बनेगा। ये वो बेस है जो पार्लर्स में तीस पैंतीस हज़ार का मेकअप करते वक्त लगाई जाती है, प्रोफेशनली use होती है और इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। अच्छा जी, तो मैं आप लोग को बता रही थी कि इस तरह से कस्टमाइज बेसिस क्यों बनाई जाती हैं, अलग-अलग भी तो ये प्रोडक्ट्स use की जा सकती हैं, बिल्कुल use की जा सकती हैं। आप इसको अलग-अलग use करें, कोई मसला नहीं है, सेम रिज़ल्ट आपको मिलेगा। इसका पता है क्या मकसद होता है? इसका सिर्फ ये मकसद होता है कि जो लोग अपनी प्रोडक्ट्स को शो नहीं करना चाहते, छुपाना चाहते हैं, कुछ होती हैं ना ब्यूटिशियंस, वो कहती हैं कि हमने नहीं शो करानी अपने स्टाफ को या अपने क्लाइंट्स को कि हम क्या use कर रहे हैं, हम सीक्रेट रखना चाहते हैं। तो सीक्रेट रखने की वजह से इस तरह से मिक्सिंग की जाती है। और दूसरा बड़ा रीज़न जो इसका होता है मिक्सिंग का, वो ये होता है कि आपका टाइम बचे। आपके पास एक साथ दो तीन ब्राइड्स आई हुई हैं, और आपने फटाफट से काम करना है तो आपकी बेस अगर पहले से बनी हुई होगी ना, आपको प्राइमर लगाना पड़ेगा ना आपको कुछ करना पड़ेगा, सीधा आपने जो है ना बेस लगा के अपना काम स्टार्ट कर देना है और एक ही बेस आपके सारे जो है ना मसलों का हल हो जाएगी, जल्दी से अप्लाई हो जाएगी, जल्दी से आप ए, एक ही ब्राइड के टाइम में आप दो तीन ब्राइड्स को कवर कर सकते हो। तो बस ये रीज़न होती है कस्टमाइज बेसिस बनाने की, बाकी कोई परेशानी वाली बात नहीं है। आपको स्टेप वाइज अच्छा लगता है तो आप लाजमी स्टेप वाइज ही करें, आपको कोई ज़रूरत नहीं है कस्टमाइज बेसिस बनाने की। तो यहाँ बातों बातों में मैंने इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर ली। मैं आपको इसका टेक्सचर दिखा देती हूँ कि टेक्सचर इसका कैसा बना है, ठीक है। आपको पता है लिक्विड foundation जो होती है ना उसको उठाने से वो नीचे गिरती है, ठीक है। ये देखें, ये ऐसा इसका टेक्सचर बना है कि ये नीचे नहीं गिर रही, ठीक है, ठीक सा टेक्सचर है। जो स्टिक होती है वो बहुत सख्त होती है, लेकिन जो इसका टेक्सचर है ना ये बहुत मोटा है स्टिक की तरह, ठीक है, और ना ही ये बिल्कुल रनी सा है कि नीचे गिरता रहे। तो ये चीज़ हमें चाहिए थी। ये बहुत फुल कवरेज बनेगी, बड़ी ज़बरदस्त। तो मैं आपको इसको अप्लाई करने का तरीका बताती हूँ। आपने बेस लेनी है, ठीक है, उसको अपने फेस के ऊपर अप्लाई करना है और उसके बाद आपने इसको ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ज़्यादा बेहतर है कि आप इसको अप्लाई करें। स्पंज की हेल्प से, वो जो नॉर्मल वाले स्पंजेस होते हैं उनकी हेल्प से भी किया जा सकता है, लेकिन जो बेस्ट रिजल्ट आएगा ना वो आता है ब्यूटी ब्लेंडर से। मैं यहाँ पर ओ टू ओ का use कर रही हूँ। स्किन ड्राई है तो इसको गीला करके निचोड़ लें और ऑयली है तो आप ऐसे ही डायरेक्ट इसकी जो है ना एप्लीकेशन स्टार्ट कर दें। यहाँ पर आप लोग देख लें, मैं आपको करके दिखा रही हूँ, ठीक है। आपने इसकी इसकी कवरेज देखें आप इस बेस की, ये बहुत अच्छी बनती है और आपकी जो ब्राइड्स हैं ना वो आपका काम देख के खुश हो जाएंगी और जो है ना आपके पास और ज़्यादा ज़्यादा ब्राइड्स आएंगी और जो आपके क्लाइंट्स हैं वो सेटिस्फाई होके जाएंगे। आपको ख़ुद भी बहुत खुशी होगी ये बेस use करके। तो आपने use करनी है, मुझे आकर वापस अपना एक्सपीरियंस शेयर करना है, ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से करनी है। और दूसरी बात यह है कि आप इस बेस को बना कर रख सकते हो, बिल्कुल भी कोई घबराने की बात नहीं है कि ये ख़राब हो जाएगी, ड्राई हो जाएगी, बिल्कुल भी ड्राई नहीं होगी। आप इसको दो महीने तक बना कर रख सकते हो, ठीक है। दो महीने बाद और बना लें। तो ये देखें, कवरेज चेक करें इस बेस की, देख रहे हैं कितनी ज़बरदस्त कवरेज है। हालांकि ये मैंने बनाई है मीडियम स्किन कलर के साथ, अगर मैं इसको फेयर स्किन कलर के साथ बनाती, फेयर बेस कलर के साथ, तो इसका रिज़ल्ट आपको और ज़्यादा शानदार नज़र आता, ग्लॉसी शाइनी। हालांकि ये हैंड पे अप्लाई हुई हुई है, देखें, ठीक है, बहुत अच्छी बेस बनती है और जो है ना कमाल हो जाना है। आप इसको अप्लाई करके ज़रूर देखिएगा। चीज़ें ऑलमोस्ट सारी ब्यूटिशियंस के पास अवेलेबल होती हैं, कोई इसमें मैंने ऐसी चीज़ use नहीं की जो किसी के पास अवेलेबल ना हो या इजीली अवेलेबल ना हो मार्केट वगैरह में। तो चलें जी, अच्छा बेस को जब आपने बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लिया, ठीक है, ब्लेंड करने के बाद अब बारी आती है इसको सेट करने की, ठीक है। अच्छा जी, इस बेस को सेट करने के लिए आप लोग कॉम्पैक्ट पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो और loose powder का भी इस्तेमाल कर सकते हो। मैं प्रेफर करती हूँ कि मैं कॉम्पैक्ट पाउडर का इस्तेमाल करूँ, ठीक है, क्योंकि bridal base होती है, इसमें थोड़ा बंदा अच्छे अच्छे तरीके से ज़्यादा ज़्यादा करके लगा देता है ना, तो बेस बड़ी ज़बरदस्त तरीके से लॉक हो जाती है। party makeup कर रहे हो तो आप लोग loose powder का इस्तेमाल कर सकते हो।
अच्छा जी, हमने यहाँ, मैंने यहाँ पर ये O2O का लिया है, ये मेरा मोस्ट फेवरेट पाउडर है और ये बहुत ज़बरदस्त है। ऐसे सिल्क फिनिश इसकी आती है ना, आप लोगों ने अगर कोई अच्छा पाउडर ट्राई करना है ना, इसको ज़रूर ट्राई करके देखो। ठीक है जी, ये मेरी बेस है, ये मेरा पाउडर है, ये ज़्यादा ज़्यादा सारा आपने इसके ऊपर लगा देना, ठीक है। जो एक्स्ट्रा होगा हम बाद में झाड़ देंगे, लेकिन पहले आपने बेस को बहुत अच्छे से लॉक करना है और थोड़ी ही देर में आपकी बेस की जो शाइन है ना वो वापस आ जाएगी। पाउडर से थोड़ा मैट हो जाता है ना, तो वापस आपकी शाइन आ जाएगी और बेस बड़ी लॉन्ग लास्टिंग और ट्रांसफ़र प्रूफ बन जाएगी। और यहाँ पर देखें बेस हमारी बहुत अच्छे से अप्लाई हो चुकी है, सेट भी हो चुकी है। इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी, आपने ज़रूर ट्राई करनी है और मेरे साथ अपना रिव्यू शेयर करना है। मैं आपसे मिलूँगी किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। टिल then अल्लाह हाफिज़।